salman Khan की किस फिल्म में दिखा है Eid का सीन? किस मूवी में भाईजान फैंस को Eid की ऑन स्क्रीन मुबारकबाद देते हुए नजर आए हैं? इस वीडियो में आपको बताएंगे आखिर सलमान ने Eid के जश्न को किन किन फिल्मों में शानदार तरीके से पेश किया। salman khan साल 2002 में तुमको न भूल पाएंगे फिल्म लेकर आई थी। इस मूवी में salman khan का एक सीन ऐसा है जो Eid से जुड़ा है। दरअसल Eid के त्योहार पर salman khan की मूवी में ईद मुबारक गाना गाया गया। इस गाने में salman khan eid मनाते हुए दिखे। सलमान का यह गाना खूब हिट हुआ और Eid के त्योहार पर अक्सर बजाया जाने लगा। इस गाने में salman khan के साथ Sushmita Sen भी दिखी थीं। ये पहली दफा था जब salman khan पर्दे पर Eid के गाने पर झूमते दिखे। इससे पहले salman khan ने ऐसा प्रयोग नहीं किया था। हालांकि एक्सपेरिमेंट चल गया और आज भी फैंस की जुबान पर छाया रहता है। salman khan दूसरी बार ऑन स्क्रीन Eid मनाते हुए नजर आए तीस मार खां फिल्म में। इस मूवी में एक गाना था Wallah Re Wallah. इस गाने में Eid के जश्न को धूमधाम से मनाते हुए दिखाया गया। इस सॉन्ग में salman khan ने स्पेशल अपीयरेंस दिया था और चोरी की योजना बनाने वाले अक्षय कुमार के साथ डांस किया। इस सॉन्ग में katrina kaif भी उनके साथ थीं। Eid पर बना यह गाना काफी लोकप्रिय हुआ। Eid के इसी गाने की बदौलत salman khan और katrina kaif फिर से करीब आई, वरना इससे पहले katrina kaif रणबीर कपूर की जिंदगी में थीं और salman khan के साथ दिखना पसंद नहीं करती थीं। ये फैंस के लिए किसी अजूबे से कम नहीं था कि Eid के गाने ने सलमान और कटरीना के फासले एक दोस्त के तौर पर कम कर दिए थे। salman khan का Eid पर तीसरा सीन जुड़ा है Bajrangi भाईजान फिल्म से। इस मूवी का Aaj Ki Party गाना Eid को ही ध्यान में रखकर बनाया गया। इस गाने में Eid का कल्चर और वही माहौल दिखाया गया जो Eid के मौके पर देखने को मिलता है। इस बार salman khan के साथ Eid पर बनाए गए गाने में करीना कपूर थीं। इन दोनों की बॉन्डिंग इस गाने में खूब देखने को मिली। salman khan भी लाल रंग के कुर्ते में बेहद शानदार दिखे और एक तरह से Eid का रंग जमा दिया। Eid की यादों को समेटने वाली salman khan की चौथी फिल्म का नाम है सनम बेवफा। हालांकि salman khan की इस फिल्म में Eid पर कोई गाना तो नहीं था और न ही किसी तरह का जश्न मनाया गया, मगर salman khan ने इस मूवी में जिस तरह के कपड़े पहने वो Eid के त्योहार पर ही पहने जाते हैं। इस दौरान salman khan की वेशभूषा ऐसी थी जो कि Eid के मौके पर साल 1990 के दौरान रहा करती थी। ये सीन salman khan के Eid के कनेक्शन को याद दिलाता है। salman khan सांवरिया फिल्म में दिखे तो वहां भी Eid का माहौल था। सलमान जब सीन में एंट्री करते हैं तो सोनम कपूर इस दौरान दुआ मांग रही होती हैं। Eid के त्योहार को लेकर फिल्माया गया ये सीन भी खासा छाया रहा।